जाम नगर गाउ में विजय अपनी पत्नी जया और दो बच्चों के साथ रहता था जिसमें बड़ी बेटी पांस साल की थी और छोटी बेटी छे मेहने की गोद में थी विजय गौण के ही एक फैक्टरी में काम किया करता था एक बार की बात है फैक्टरी में काम करते हुए विजय को जोड से चोट लग जाती है जिसमें उसका एक पैर घायल हो जाता है जया विजय को घर लाती है और उसकी बहुत देखवाल करती है विजय एक पैर से अपाहिज हो चका था विजय चल तो पा रहा था किन्तु उसे एक डंटे की सहारा लेना परता था एक पैर से अपाहिज होने के कारण विजय की नोकरी चली जाती है एक दिन विजय अपने घर में भगवान विश्णु के सामने रोने लगता है और बोलता है हे प्रभू मैंने इसी क्या गल्ति की है जो आप मेरे ऐसी परिक्षा ले रहे हैं एक तो मेरे पैर चले गया उपर से मेरी नौकरी भी चली गई प्रभू मेरे घर का कैसे गुजारा होगा प्रभू मेरे बच्चे जो दूद के बिना बिलक रहे हैं प्रबू, अब मैं क्या करूँ, कहां चाहूँ, कोई मुझे पैरों के कारण नौकरी नहीं दे रहा है, मुझे अपाहिस बोल बोल कर मेरे मजाक उड़ाते हैं सभी अगर संकट आया है तो वही इस संकट से हमें निकालेंगे, बस आप धीरज रखिए, इसके बाद विजय नौकरी की तलास में घर से बाहार निकल जाता है, विजय दुकानों और फैक्ट्रियों में जाकर काम मांगता है, किंदू अपाहिस होने के कारण उसे कोई काम नहीं मि मिलता, ये भगवान, मैं कहां जाओं, कहां काम मांगूं, कोई मुझे काम नहीं देता, क्या अपाहिस को जीने का हक नहीं है, ये सब सोचते हुए विजय अपने घर वापस आ जाता है, घर आते ही वो देखता है कि उसका माकान मालिक पहले से घर पर बैठा हुआ था, क्या इस मैंने मुझे किराया नहीं मिला, तो मैं तुम लोगों को घर से बाहर निकाल दूँगा, फिर मत बोलना, मालिक मुझे कुछ समय और दे दीजिए, आपको तो पता है, अभी अभी मेरा एक्सिडेंट हुआ है, और अपाहिस होने के कारण कोई मुझे काम नहीं दे रहा ह और अब आप भी मुझे घर से बाहर निकाल देंगे, तो मैं इन दोनों छोटे-छोटे बच्चों को लेकर कहां जाऊंगा मालिक, दया कीजिए मालिक, ठीक है, अभी तो मैं जा रहा हूँ, किन्तु मैं दो दिनों के बाद फिर से वापस आऊंगा, इस तेरह दो दिन बीत गये, विजे काम की तलास कर ठका हार साम को अपने घर वापस आता है, तो देखता है, उसके घर का सारा सामान बाहर बिखड़ा हुआ है, अरे मालिक, ये क्या कर रहे हैं, आप आपने तो मेरा पुरा सामान ही बाहर फेक दिया है, आप इस तरह करेंगे, तो मैं कहां जाऊं तुझ जैसे आनमी को अपने घर में, चल अपना बोड़िया बिस्तर बांध और अपने पईवार को लेकर यहां से निकल जा, घर का मालिक विजे क्या एक भी बात सुने बिना घर पर ताला लगा कर वहां से चला जाता है, अब हम लोग कहां जाएंगे, ये मुन्ना भी जो जोड से रो रहा है, इसे भी भूक लगी है जोड की, अब हम लोग क्या करेंगे, कहां जाएंगे, जैया चिंता मत कर, अभी तो फिलाल हम लोगों को यहां से कहीं जाना ही पड़ेगा, तो ये काम कर, तो मुन्ने को समाल, मैं ये सामान उठा लेता हूँ, बीजे एक हाथ म ये वो लोग भूक के कारण बहुत जादा ठक जाते हैं, चलते चलते काफी साम हो जाती है, वीजे चलते हुए आसमान की तरफ देखता है और बोलता है, भगवान आप लोगों को मजा आता है ना, हम गरीवों को दुख देते हुए, आपको जरासा भी दया नहीं आती प्र उसके बाद ये छोटा सच्छो महना का बच्चा मेरा जो दूद के अभाव में रोए जा रहा है, इस छोटे से मासुम का रोना देखकर भी आपको दया नहीं आती, आप इतने कठोर कैसे हो सकते हैं प्रभू, वीजे रोते हुए और अपने परिवार के साथ भगवान से व नहांस और फुज से बनी हुई थी, रात होने वाली थी, इसलिए वो जया से बोलता है, जया रात होने वाली है, क्योंना हम लोग इस तूटी-फूटी जोपड़ी में रुक जाए, बच्चे भी काफी रो रहे हैं और काफी ठक भी गये हैं, हमें यहीं पर रुकना हाँ जी, अब सही कह रहे हैं, मुन्नी भी बहुत देर से रो रही है, और मैं भी अफ़क चुकी हूँ, अब आगे नहीं चला जाएगा अका हारा विजय अपने परिवार के साथ वहीं पर सोजाता है, सुभज जब विजय की नीन खूलती है तो वो देखता है कि उस तूटी-फूटी हुई जोपड़ी के एक कोने में भगवान बिश्नु की मूर्ती रखी हुई है, जिस पर कुछ सूखे पते और घास फूस र उठाता है और उसे साफ करता है, मूर्ती के उपर से घास फूस और सुखे पत्तों को हटाता है, उसके बाद विजय जोपड़ी के पीछे ही चापा कल था, जहां वो जाकर नहाता है और मूर्ती को भी नहलाता है, नहाने के बाद वो उस मूर्ती को उस जोपड़ी में बने हुए एक कोने में चबूतरे पर रखता है और भगवान बिशनु की पूजा करता है वो अपने घर से भी लाई हुई मूर्ति को उसी जगा पे रखता है पूजा करने के बाद वो अपनी पतनी जया से बोलता जया मुझे लगता है ये भगवान बिश्नु का ही कोई चमतकार है लगता है इस जोपड़ी में कोई नहीं रहता क्यों न हम लोग इस जोपड़ी को ही थोड़ा अच्छे से ठीक करके हम लोग यहीं पर रहें और मैं भी अपना कोई काम सुरू करूं हाँ जी आप सही कह रहे हैं आज की सुभा एक नई कीरन लेकर आई है हमारे लिए ये रोस्नी की वह कीरन है जो हमारे अंधियारे को दूर कर देगी इसके बाद दोनों पती पतनी मिलकर उस जोपड़ी के हालत को थोरट ठीक करते हैं तूटी फूटी सामान को बाहा निकाल द उसके बाद जोपड़ी के बाहर ही उसे एक इट से बनी भट्टी नजर आती है अरे जया ये देखो ये इट से बनी भट्टी क्यों न मैं अपना चाय बनाने का बिजनस सुरू करूं मैं यहां से अपना काम भी कर लूँगा और तुम लोगों की देखबाल भी कर पाऊंग हाँ जी आप सही कह रहे हैं लगता है ये सब भगवान बिशनु की ही किरपा है वो कहते हैं न कि जब एक रास्ता बंध हो जाता है तो भगवान हमारे लिए एक नया रास्ता खोल देते हैं ये सब उनकी ही महीमा है इसके बाद विजय वही पर चाय बनाने का काम सुरू कर रास्ते में आते जाते लोग चाय की भटी देख कर वहाँ रूखते हैं और विजय की चाय पीते हैं जिससे विजय को पैसों की आमधनी होने लगती है। दोनों पति पत्नी भगवान बिश्नु को धन्यवाद देते हैं और खुसी खुसी अपने परिवार के साथ जीवन्यापन करने लगते हैं